सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। मैं आज एक टॉपिक पर फिर वीडियो लेकर आई हूँ। सभी दीदियों ने मुझसे क्वेश्चन किया है कि दीदी, जो आपने पहले हमें बताया था वो कुछ अलग है, लेकिन अब जो हमारे यहाँ समूह बनाए जा रहे हैं उसकी सामुदायिक निवेश कोष के प्रबंधन कुछ अलग बताए जा रहे हैं। तो क्या दीदी मैं क्या करूँ, मेरे नहीं समझ में आ रहा है। तो आज उन्हीं दीदियों के लिए मैं ये वीडियो लेकर आई हूँ खासकर। तो मैं आज उसी टॉपिक पर वीडियो लेकर आई हूँ। तो पहले तो हम जान जाए ये किसके तहत है, national rural livelihood mission N R L M. ये उन्नीस राज्यों में चलाई जा रही हैं, तो उन्हीं के बारे में है। तो जैसे कि मैंने पहले वीडियो में आपको बताया था कि स्वयं सहायता समूह में सदस्य जो है दस से पच्चीस किस्तों में रुपए में ब्याज से जमा करती हैं और पचास से साठ किस्तों में एक रुपया ब्याज से ग्राम संगठन में जमा करती थी और ग्राम संगठन क्लस्टर में सौ से एक सौ बीस किस्तों में पचास रुपये ब्याज दर से जमा करते थे। इसी इसी तरह मैंने आपको बताया था, वो भी दीदी सही था क्योंकि पहले नियम वही बनाए गए थे और उसी प्रकार ही जमा होते थे। लेकिन अब जो है कुछ नियम में बदलाव हुए हैं। क्यों बदलाव हुए हैं पहले ये हम जान जाएं। जैसा कि दीदी हम लोग जानते हैं कि 22 मार्च से लॉकडाउन लगा, उसके बाद काफ़ी दिक्कतें आने लगी और तीन महीने तक समूह की बैठक भी नहीं हुई और आर्थिक स्थिति भी काफ़ी बिगड़ चुकी थी। तो सरकार ने सोचा कि अब हम लोग क्या करें, अभी तो आर्थिक स्थिति बिगड़ गई। दो पहले दो रुपये ब्याज दर से इस समूह की सदस्य जो हैं समूह में जमा करती थी, अब तो उन्हें जमा करने में दिक्कतें आने लगेंगी। तो इसी के लिए उन्होंने कुछ नियम में बदलाव किए। नियम में बदलाव कैसा है, अब मैं आज उसी टॉपिक पे आपसे चर्चा करूंगी। नियम में नियम में क्या बदलाव आए, नियम में बदलाव आने का मकसद क्या है। तो जैसे कि अब तो आप लोग को मालूम हो गया होगा कि समूह में एक रुपया ब्याज से पैसे लग रहे हैं। पहले हम लोग दो परसेंट ब्याज दर से समूह में जमा करते थे। जैसे हमने सौ रुपया लिया, उसका मैंने दो रुपया ब्याज लगा के जमा किया है। लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब तो हमें सौ रुपया का एक ही रुपया ब्याज लगा कर देना है समूह में। प्रति सदस्य, चाहे जो भी सदस्य हों, ऋण लेती हैं तो सौ रुपया पे एक रुपया ब्याज लगाकर ही समूह में जमा करना है। तो जानते हैं जो पहले दो रुपया था समूह में हम लोग ब्याज लगा के जमा करते थे तो कुछ नियम अलग थे।
इस समय क्या है, हम लोग एक रुपया ब्याज लगाकर समूह में जमा कर रहे हैं तो उसके लिए कुछ नियम अलग बनाए गए हैं। आज मैं उसी की वीडियो, उसी के बारे में बताने जा रही हूँ। तो देखिए, आज का वीडियो का टॉपिक यही है, कुछ बदलाव जो हुए हैं। सामुदायिक निवेश कोष का प्रबंधन, प्रक्रिया बोलिए, प्रबंधन बोलिए, जो भी है, आप अपने स्तर से जो भी समझ पाएँ, बात एक ही है। तो अभी देखिए, मैं आती हूँ नीचे, देखिए ये है सदस्य। ये सदस्य कौन है? हम ही सब है जो समूह बनाते हैं। ये सदस्य कि सारी सदस्य मिलकर एक समूह बनता है। तो ये सारी सदस्य हो गई। ये देखिए मैंने बना रखी हैं सदस्य सदस्य, ये सारी सदस्य हैं। सारी सदस्य मिलकर समूह बनता है। ये समूह हो गया, ये हमारा समूह हो गया। अब समूह जो है 18 से 24 किस्त में अपने समूह में जमा करेगा। ये सदस्य जो है 18 से 24 किस्त में अपने स्वयं सहायता समूह, अपने स्वयं समूह में जमा करेगा। ये पहली टॉपिक समझ में आ गया। 18 से 24 किस्त में स्वयं सहायता समूह में एक परसेंट एक परसेंट रुपये ब्याज से हम लोग जमा करेंगे। ये हो गया जमा करने की बातें। अब आ जाते हैं ऊपर, यहाँ देखिए लिखा गया है ग्राम संगठन। ग्राम संगठन जो है 24 से 36 किस्त में समूह हमारा जो है ग्राम संगठन में चौबीस से छत्तीस किस्त में जमा करेगा। पहले नियम क्या था? पचास से पचपन किस्तों में स्वयं सहायता समूह ग्राम संगठन में जमा करना था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब जो है चौबीस से छत्तीस किस्त में ग्राम संगठन में जमा करना है। ये अब का नियम है। और ग्राम संगठन पहले 100 से 120 किस्त में क्लस्टर को जमा करना था, लेकिन अब जो है 36 से 48 किस्त में ग्राम संगठन को क्लस्टर में जमा करना है। इस बात पे विशेष ध्यान आप लोग दें, आप लोग को बस सारी बातें समझ में आ जाएंगी। पहले कुछ नियम अलग थे और ये अभी नियम लगा लागू हुए हैं। कोविड की वजह से ये नियम बनाए गए हैं। कुछ जो हम लोग एक परसेंट पहले दो परसेंट से लेते थे, अब एक परसेंट से ले रहे हैं, इसीलिए ये बदलाव, ये नियम चेंज हुए हैं। तो देखिए एक परसेंट से जो है समूह सदस्य जो है समूह को जमा कर देंगी और पचहत्तर पैसे से पचहत्तर पैसे से ग्राम संगठन। पहले क्या होता था कि दो परसेंट से हम लोग स्वयं सहायता समूह में जमा करते थे और एक परसेंट ब्याज दर से हम लोग ग्राम संगठन में जमा करते थे, लेकिन अब जो है एक परसेंट से हम स्वयं सहायता समूह में जमा करेंगे और पचहत्तर पैसे से ग्राम संगठन में समूह जमा करेगा ब्याज लगाकर। जो भी पैसा है आप जो हम जब ग्राम संगठन में जमा करेंगे तो पचहत्तर पैसे लगाकर ग्राम संगठन में जमा करेंगे और ग्राम संगठन जो है पचास पैसे लगाकर क्लस्टर में जमा करेगा।
जो भी पैसा है सी I F का, पचास पैसा लगाकर छत्तीस से अड़तालीस किस्त में क्लस्टर में जमा किया जाएगा। ये हो गया ब्याज दर। ये किस्त हो गई, ये देखिए हमारा किस्त हो गया, ये हो गया ब्याज। कितने किस्त से कितने तक, तो किस्त संख्या हो गया क्लस्टर में और ग्राम संगठन में और स्वयं सहायता समूह में ये, और ये ब्याज बता दिया हमने। अभी मैं देख लीजिए आपको समझ में आ गया। अभी देखिए क्लस्टर को कहते हैं क्या, क्लस्टर को हम लोग बोलते हैं सी एल एफ, ये सी एल एफ हो गया। और ग्राम संगठन को हम लोग बोलते हैं वीवो, वीवो मतलब ग्राम संगठन। और स्वयं सहायता समूह का मतलब हो गया एस एच जी, ठीक है। अब ये देखिए आगे आपको समझ में, अब ये तो हो गई हम लोग को पैसा देने वाली बातें कि कितने किस्तों में देनी है और कितने ब्याज पे देनी है। ये आपको समझ में अब तो आ गया होगा कितने किस्तों में देनी है और कितने ब्याज पे देनी है। अब ये जो है कि अब हम लोग को कैसे पैसा दोबारा मिलेगा, ये सारे समस्याएं काफ़ी महिलाएं पूछती हैं कि हम लोग को कैसे पैसा फिर दोबारा मिलेगा। तो जो सामान्य ऋण होता है, तो देखिए समूह जो है, सदस्य जो है समूह से अपने ऋण कैसे लेती हैं, आजीविका कार्यक्रम के आधार पर, अपनी आजीविका चलाने के आधार पर स्वयं सहायता समूह से ऋण लेकर अपना आजीविका कार्यक्रम के लिए पैसा लेती हैं। और जो है स्वयं सहायता समूह, अगर इनको ऋण चाहिए तो कौन ऋण देगा, स्वयं सहायता समूह को ऋण देगा ग्राम संगठन वीवो। स्वयं सहायता समूह ग्राम संगठन से ऋण लेगा। एसएचजी को ऋण वीवो देता है। और कैसे देता है, सूक्ष्म ऋण योजना एमसीपी के आधार पर। सूक्ष्म ऋण योजना एमसीपी के आधार पर मेरे वीडियो पर आई बटन क्लिक करेंगी तो वहाँ पर हमने एमसीपी का फॉर्म दे रखा है। सूक्ष्म ऋण योजना एमसीपी के आधार पर मिलती है। तो मैंने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं और ऊपर अपने आई बटन पे भी लगा रखे हैं। आप उस पर क्लिक करेंगी तो एमसीपी का फॉर्म कैसे भरा जाता है आपको मालूम हो जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी एमसीपी का फॉर्म भरने के लिए। एमसीपी का फॉर्म मैंने डिटेल में अच्छे से भर दिया है, आप उसको देखकर आप भी एमसीपी का फॉर्म भरना सीख जाएंगी। तो ये हो गया एमसीपी के फॉर्म के बारे में। सूक्ष्म ऋण योजना एमसीपी के आधार पर ग्राम संगठन जो है आपको ऋण दे देगा। तो आप जब भी आप समूह का पैसा लेकर एसएचजी का पैसा ले सदस्य का पैसा लेकर स्वयं सहायता समूह में जमा कर देती है। जब स्वयं सहायता समूह को ग्राम संगठन ऋण चाहिए होगा तो आप सूक्ष्म ऋण योजना का एमसीपी के आधार पर भरकर जमा कर देंगी तो वहाँ से आपको ऋण प्राप्त हो जाएगा। अब यही चीज़ है, ग्राम संगठन को जब ऋण चाहिए, उसके ग्राम संगठन मान लीजिए वीवो में पैसा कम हो गया है किसी समूह को देने के लिए, तो ग्राम संगठन क्या करता है, ग्राम संगठन प्रस्ताव के आधार पर क्लस्टर ऋण देता है। ग्राम संगठन की कार्रवाई पे प्रस्ताव लिखकर जब क्लस्टर पे जमा होगा या जाएगा ग्राम संगठन का प्रस्ताव के आधार पर क्लस्टर ऋण देता है। तो ये हो गया ऋण पाने के लिए। ऋण कैसे पाया जाता है, ये ध्यान दें। सदस्य जो है आजीविका कार्यक्रम के आधार पर ऋण पाती हैं और जो है स्वयं सहायता समूह सूक्ष्म ऋण योजना एमसीपी के आधार पर ऋण पाते हैं और जो है ग्राम संगठन ग्राम संगठन के आधार पर प्रस्ताव के आधार पर ऋण पाते हैं। इसी तरह ये जो है सामुदायिक निवेश कोष का प्रबंधन बनाए गए हैं। लेन देन की प्रक्रिया आगे चलती रहती हैं। तो दीदी, आप लोग भी इस नियम का पालन करें। देखिए जितने किस्त दिए हैं, आप समय समय से किस्त पे अगर जमा करेंगी तो समय समय से ग्राम संगठन में जमा हो जाएगा। और जब समय समय ग्राम संगठन में जमा होगा तो समय समय से क्लस्टर में जमा हो जाएगा। तो ये जब जमा होगा तो फिर तो वहीं आ जाएगा पैसा। फिर प्रस्ताव लिखकर हम लोग फिर इसी तरह पैसा वापस मंगा सकते हैं। इस तरह देखिए जाता है पैसा और फिर इस प्रस्ताव के आधार पर रिटर्न पैसा आ भी जाता है समूह के पास। ये ध्यान दें, ये देखिए नियम बनाए गए, ये मैंने तीर बना के रखे हैं तो ये किस्तों के द्वारा ऐसे जमा होते हैं और प्रस्ताव के द्वारा इस तरह वापस भी आते हैं। ये देखिए किस्तों के द्वारा, किस्तों के द्वारा इधर जमा हो गया, इधर जमा हो गया, ये क्लस्टर में जमा हो गया और फिर ये प्रस्ताव के आधार पर यहाँ पैसा आता है, फिर ये ग्राम संघ प्रस्ताव के आधार यहाँ पैसा आता है, फिर प्रस्ताव के आधार पर आजीविका में पैसा आ जाता है और सभी दीदियाँ पैसा लेकर अपने कोई भी कार्य करें और ऐसा काम करें जिसमें हमारी आय हो। ये नहीं कि पैसा हम लोग ले लिए तो कहीं शादी में खर्चा कर दिए या कोई घर की मरम्मत कराने में खर्चा, तो ये पैसा हमें इनकम नहीं देता है। जब इनकम नहीं देगा तो हम पैसा कैसे जमा करेंगे? तो अधिकतर आजीविका कार्यक्रम के आधार पर ही ऋण दिया जाता है। तो खासकर महिलाएँ ये ध्यान दें कि हम जो भी पैसा लें, बीस हज़ार लें, तीस हज़ार लें, अपने आजीविका चलाने के लिए लें, उससे हमें आय हो। अगर हम तीस हज़ार का इन्वेस्ट करें तो तीस हज़ार का हमें कुछ बचे, दस परसेंट मिले या आठ परसेंट मिले, तब तो हम एक परसेंट जमा करेंगे और सात परसेंट हमारे पास बचेगा, नहीं तो हमें आय नहीं आएगा। तो जब आय नहीं आएगा तो हमें भरने में समूह में पैसे दिक्कत आती हैं। कोविड की वजह से काफ़ी पहले से दिक्कत आ चुकी हैं। तो आप सभी लोग परेशान न होइए, क्योंकि मैंने देखा है कि कोविड की वजह से काफ़ी समस्याएँ आ चुकी हैं समूह में। तो समूह को ना बंद करें, समूह को चलाती रहें, उनको दिक्कतें को देखें, कौन सी दिक्कतें हैं, किस महिला को कौन सी दिक्कत है, एक दूसरे से समझिए और समझकर समय समय से धीरे धीरे पैसा अपना रिटर्न करते रहिए। आज के वीडियो में इतना ही। अगर दीदी आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर भी ज़रूर करें। और सब्सक्राइब कैसे करना है, पहले सब्सक्राइब करना है, फिर बेल आइकन की घंटी दबानी है, ऑल पे क्लिक करना है, तभी मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। मैं हमेशा प्रयास करती रहती हूँ कि हमारा समूह जो है एनआरएलएम के थ्रू जो चलाए जा रहे हैं वो अच्छे तरह से चले, उनको कोई दिक्कतें ना हो। अगर कोई तरह की परेशानी आ भी रही तो मुझसे जो बन पड़ रहा है मैं उनका हेल्प करने के लिए तैयार हूँ।
समूह की किताबें की भी हेल्प कर रही हूँ, ग्राम संगठन की भी हेल्प कर मुझे जो भी सूचनाएँ आती हैं या योजनाओं के बारे में मालूम होता है, मैं वीडियो बना के तुरंत अपडेट कर देती हूँ। जैसे कि ये मैंने देख लीजिए, मैंने ये डाला है। पहले सामुदायिक निवेश कोष का प्रबंधन कुछ अलग था, अभी कुछ अलग है।
लेटेस्ट।
तो मैंने जैसे मुझे पता लगा तो मैंने ये प्रबंधन बना के वीडियो के थ्रू डाल दिया। इसी तरह जिस जैसे भी मुझे कोई नया अपडेट पता लगेगा कि कुछ चेंजिंग हो रहा है, कुछ बदलाव हो रहा है समूह के अंदर, तो मैं उसका वीडियो बना के तुरंत डाल देती हूँ। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।